कोशी तटबंद के अंदर बसे दर्जनों गाउं के आक्रोशत लोगो नाउफ की मांग को लेकर आगजनी कर सड़क को किया जाम ये नजारा है बिहार के सुपॉल जिले के कोशी तटबंद की जहां कोशी तटबंद के अंदर जब दर्जनों गाउं में बाड का पानी गुसा तो वहां आने जाने के लिए नाफ का नहीं होने से जिला प्रशासन के खिलाफ सैकडो लोगों का हाक्रोश इस कदर फूट पड़ा कि सड़क पर आगजनी कर नाफ की मांग करने लगे आपको बता दे कि नेपाल के तराई छेतर एवं सुपावल में करीब दस दिनों से लगतार बारिश होने के कारण कोशी नदी के जल में लगतार वृधि होने से तटबंड के अंदर बसे गोपालपूर सीरे गुरन बकोर से ही दरजनों गाउं में जाने के रास्ते काट कर क कोशी में मैं विलन हो गई है घौन वालों का कहना है कि जिलपर शासन के दवारा पंदर दिन पहले ही कोशी में जलस्तर बढ़ने की सूचना दे दिया गया था लेकिन एक नाम मुया نہीं कराया गया है अगर हम लोगों को जल नाम उपलब नहीं कराया गया तो हम लोग सम्हा पारानाले में जाकर उग्र आंदोलन करेंगे सुपाल से कुना की रपोर्ट है मतलब फलड का जो है जिला मुख्याले के दुआरा सुचना दे दिया गया और पानी अभी भी बर्शा के कारण बहुत ही ज्यादा बल्कि कोशी का पानी है नहीं इसके तथ आने जाने में लोग बच्चा हेल करके जाना पड़ता है इसके लिए अगर मेरी मांगे पूरी नहीं की गई तो हम लोग घिला मुख्याले पे भी परदर्शन करेंगे और हम लोग की मांग को सुना जाए मुंगरार घाट पर नया नौ के लिए नो जो है तूटी हुए पिछले साल से हम लोग डीम को आवेदन दिया है डीम साहब को अवेदन दिया है लेकिन अभी तक कोई कारवाई ने हो पाया नहीं ना नौ आ पाया हम लोग को आने जाने में में बहुत ही परसानी हो रहा है एक छोटी सी नोगों में किसी तरह से वेवस्था करके दिये हुए वो भी कभी-कभी डूबने के कागा पर रहता है दो-ती नोच तो दूब भी गया लेकिन छती नहीं हुआ कोई तो सरकार से मेरा मांग है कि यहां पर नया से नया जल से जल देनी की कोशिज करें ने तो हम लोग अभी जीला मुख्याला में भी प्रोटेस्ट करेंगे आगे जाके